तो मैं जैसा आपने इंगित किया, मैं ब्राह्मण कुल में ज़रूर जन्मा हूँ, लेकिन मैं बाबा साहेब के विचारों से सहमत हूँ और उनकी राह पर ही, उनकी दिखाई हुई राह के अनुसार कोशिश करता हूँ कि बीते हुए कल पर एक नया प्रकाश डाला जा सके।
जो दो रुपया लेकर जो कमेंट करते हैं और गाली देते हैं मुझे, उनको पता होना चाहिए मैं छात्रों के साथ कैसे व्यवहार करता हूँ और कैसे छात्रों को बनाता हूँ। तो दो रुपया जो दो रुपया लेकर जो गाली देते हैं ना कि आप कैसे छात्रों को पढ़ाते होंगे, तो आज तिवारी साहब से मिलवाते हैं। आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, रतन लाल बोल रहा हूँ। काम के बाद lal ki class में आपका स्वागत है और पेश है Ambedkarnama. वो जानते हैं, एक अभी I I T professor, B H U, Payal Tadvi, Rohit Vemula, AIIMS, तमाम भी विवादों में रहा है। एक शिक्षक के लिए सबसे बड़ी सम्मान की बात यह होती है कि जब उसका छात्र इतना बढ़िया काम करे कि शिक्षक छात्र को कोट करे। आज आपको खास मुलाकात में मिलवाते हैं मेरे हिंदू कॉलेज में जब आया था सबसे पुराने छात्र sagar tiwari. और sagar tiwari से इसलिए मिलवा रहा हूँ, सबसे पहले जो दो रुपया लेकर जो कमेंट करते हैं और गाली देते हैं मुझे, उनको पता होना चाहिए मैं छात्रों के साथ कैसे व्यवहार करता हूँ और कैसे छात्रों को बनाता हूँ। तो दो रुपया जो दो रुपया लेकर जो गाली देते हैं ना कि आप कैसे छात्रों को पढ़ाते होंगे, तो आज तिवारी साहब से मिलवाते हैं। शानदार काम किया है, जिंदल यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, पी एच डी कर चुके हैं और शानदार पी एच डी कर चुके हैं। कल मैंने एक इंटरव्यू में इनको कोट किया था कि सागर बहुत बढ़िया काम किया है इन्होंने। तो सागर, स्वागत है Ambedkarnama में।
शुक्रिया सर। और आपने जो राह दिखाई थी कि एकेडमिक्स सिर्फ यूनिवर्सिटी में पढ़ाने की चीज़ नहीं है, उसका आम जीवन में, आम राजनीति में एक सरोकार है, उसकी एक रीडिंग है। आ, वो हमेशा मैं अपने दिमाग में, जहन में रखता हूँ और कुछ ऐसा करने की कोशिश रही है जिससे जो वंचित वर्ग है और आ, मेरा काम आदिवासियों पे है तो आ, दलितों को फिर भी आवाज़ मिल जाती है, आदिवासियों को आवाज़ मिलना नगण्य है, उसका खास मेन स्ट्रीम डिस्कोर्स में जगह नहीं है।
राइट राइट।
तो मैं जैसा आपने इंगित किया, मैं ब्राह्मण कुल में ज़रूर जन्मा हूँ, लेकिन आ, मैं बाबा साहब के विचारों से सहमत हूँ और उनकी राह पर ही, आ, उनकी दिखाई हुई राह के अनुसार कोशिश करता हूँ कि बीते हुए कल पर एक नया प्रकाश डाला जा सके।
वो सागर अंग्रेजी में पढ़े हैं, अंग्रेजी बढ़िया बोलते हैं, अंग्रेजी जानते हैं, लेकिन आज हमारे AmbedkarNama एक खास साथियों के लिए मैंने कहा कि आप थोड़ा हिंदी में ही बोलिए थोड़ा सा। सागर साहब।
जी, मैं हिंदी भाषी प्रदेश से हूँ। मेरा जन्म इलाहाबाद में हुआ था और मैं लखनऊ में पला बड़ा हूँ, तो हिंदी हिंदुस्तानी में अच्छी तरह से वाकिफ़ हूँ। उर्दू पढ़ नहीं सकता, लेकिन शेरो शायरी में थोड़ा रुचि है। बाकी अंग्रेज़ी में ही अधिकतर ऐतिहासिक कार्य होता है, तो
हम्म
उसमें मैंने कोशिश करी है कि अच्छा काम कर सकूं। अब देखिए, अपनी पी एच डी को मैंने एक किताब के रूप में सबमिट कर दिया है और संभावना है कि अगले साल किसी वक्त वो छपनी चाहिए।
खूब सीखा है। और जब हिंदू कॉलेज आया था तो सागर उस समय सेकेंड ईयर के स्टूडेंट थे शायद, हैं?
जी जी जी
मैंने आपको बनाया फ्यूडलिज्म पढ़ाया था।
जी
कुछ ओल्ड मेमोरीज याद है कि how we met?
बिल्कुल सर। आ, आ, ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगी कि आ, आ, राजनीति में आ, और और शिक्षा और राजनीति का कितना गहरा संबंध है, इसका प्रथम आभास मुझे सर के लेक्चर्स और क्लासेस से ही हुआ। सर एंशिएंट इंडिया के प्राध्यापक रहे हैं और आ, मैंने भी एंशिएंट इंडिया और अर्ली मेडिवल की क्लासेस उनके साथ करी थी। आ, लेकिन कास्ट पे जो उनकी समझ थी, जो वर्णाश्रम धर्म और कैसे कलयुग सिर्फ कलयुग नहीं था, उसका एक एक खास तरह की रीडिंग है कि जब वर्णाश्रम धर्म बिखर रहा है, नई जातियां उभर रही हैं और उसमें ब्राह्मणवादी लोगों को लगा कि ये तो उनका बनाया हुआ जो
<laughs> हाँ हाँ, सिस्टम है।
सृष्टि सिस्टम है जिसमें हायरार्की है और लोग बराबर के नहीं हैं, ये तो मिट्टी पलीत हो जाएगी।
<laughs> हम्म।
और उस उस भाव को इन्होंने कलयुग का नाम दिया। तो आ, सर मेरे कलयुगी गुरु हैं।
<laughs>
और और हम जो आज जीते हैं उसके कितने पुराने तार हैं, कितने पुराने संबंध हैं, इतिहास कैसे आज भी जिया जाता है।
हाँ। हाँ,
और वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि दो हज़ार साल पहले कुछ हुआ वो ख़त्म हो गया, वो लगातार जारी रहता है, उससे लोग प्रोड्यूस और रिप्रोड्यूस करते हैं।
ऐसा नहीं है। हम्म।
तो इस माइंडसेट को समझने में, और क्योंकि मैं एक ब्राह्मण कुल में जन्मा था तो ये चीज़ें मेरे लिए नई थी, क्योंकि हमें तो बचपन से यही सिखाया जाता है कि हम श्रेष्ठ हैं, लेकिन हम श्रेष्ठ क्यों हैं और कैसे बने ये किसी ने नहीं समझा। और उस कॉमन सेंस को क्रिटिक करने का जो सर का तरीका था वो मुझे बहुत पसंद आया, और तब से मैं अपने आप को एक वैदिक ब्राह्मण बोलता हूँ। <laughs>
वैदिक ब्राह्मण का मतलब समझे नहीं समझे तो जाके एक बार यूट्यूब पे जाके सर्च कर लीजिए कि कौन होते हैं वैदिक ब्राह्मण। स...
और डी एन झा जी की किताब जरूर पढ़िएगा इस मामले में।
हाँ।
<laughs>
डी एन झा साहब का holy cow, the myth of holy cow जरूर पढ़िएगा।
ji ji
मेरे गुरु रहे हैं और मेरा शागिर्द सागर, हम लोग साथ में बाइक में घूमते थे उस समय। कहाँ हो सागर, चलो बैठो।
जी जी
और मैं भी यंग था, मुझे लगता है कि इक्कीस बाईस साल पहले की बात, इक्कीस साल तकरीबन,
हाँ सर, आपसे मिले हुए मुझे इक्कीस साल हो गए, कॉलेज में आए हुए बाईस साल।
इक्कीस साल। और
पर
छात्रों, कई लोग हमको सवाल करते हैं कई बार, जो मैं यूट्यूब पे लेक्चर देता हूँ, बोलता हूँ, तो समझते हो कि ब्राह्मण छात्रों को कैसे पढ़ाता होगा, हैं ये तो बाहर।
हम्म
तो जो हम पढ़ाते थे तो उसमें कोई भेदभाव होता था?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। और मुझे लगता है कि कक्षा के अंदर जो होता था वो तो एक फॉर्मल सिलेबस आप पढ़ाते हैं, लेकिन जो जो क्लास के बाहर आप चर्चा करते हैं, जो विमर्श होता है और जिस तरह से बहसा बहसी भी होती है, खूब होती थी तो घंटों, और कई बार वो देर शाम रात तक चलती रही हैं।
हाँ, सिलेबस पढ़ाते थे, हाँ, क्लास के बाहर, हाँ खूब होती थी <laughs> घंटों, हाँ हाँ।
पर उन सबसे एक एक वो द्वंद्वात्मक उसका स्पिरिट था।
हाँ, वो सीखते हैं।
उसका ये नहीं था कि मैं आपको हरा दूं या आप मुझे हरा दें, उसका ये था कि असल में सच्चाई क्या है, सत्य की खोज और सत्य का एक महत्व उन बहसों से आ, सामने आता।
नहीं नहीं नेवर। हाँ हाँ। सागर, आ, आ, आप जो भी काम कर रहे हैं बहुत ही गंभीर काम है।
हम्म जी
trible मूवमेंट को लेके आपने पी एच डी thesis की है और किताब आपकी आने वाली है और ब्लैक स्वान से आने वाली है जहाँ तक मुझे पता है।
जी हाँ, उन्हीं से बात चल रही है।
आपने क्या उसमें फाइंडिंग्स क्या है, कैसे trible मूवमेंट को कैसे देखेंगे आप?
आ, सर मेरा काम उन्नीस सौ अठारह से उन्नीस सौ पचास के बीच स्थित है, आ, और अधिकतर लोग जो सोचते हैं कि आदिवासी trible पे जो विमर्श था वो घूरिये, जी एस घूरिये, गोविंद सदाशिव घूरिये और वेरियर एल्विन के बीच का एक द्वंद्व था।
हम्म हाँ हाँ। हम्म
मेरे आ, काम से आ, मुझे मैं, मैं ये आर्ग्यू करता हूँ, ये आ, मेरा तर्क है आ, और आर्ग्यूमेंट है कि घूरिये और एल्विन साहब के बीच में जो द्वंद्व हुआ ये उन्नीस सौ तिरालीस चौवालीस की बात है आ, और इसको बहुत बढ़ा चढ़ा के लोगों ने प्रस्तुत किया है।
हम्म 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 हम्म
असल में उनके बीच में कोई द्वंद्व था ही नहीं, असल में कोई उनके बीच में नहीं।
एक ही आर्गुमेंट कर रहे थे।
आ, ये सर एक करीब पच्चीस तीस साल पुराना डिस्कोर्स था जिसकी एक मच्योर स्टेज उस समय तक आई थी और उसमें नेशनलिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू को ज़्यादा क्लैरिटी से कहने वाले with a certain theoretical perspective Ghurye साहब बन गए और आ, जो एंथ्रोपोलॉजी के का पॉइंट ऑफ व्यू था, जो अंग्रेजी आई सी एस ऑफिसर्स जिस मत के थे, वो point of view Verrier Elwin ने कहा।
हम्म ओके। hmm hmm हम्म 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 हम्म
लेकिन आ, अपने आप में आ, जो द्वंद्व था वो
हम्म हम्म
मानव शास्त्र की एक जो समझ थी आदिवासियों के प्रति बनाम राष्ट्रवादियों की जो आ, सोच थी आदिवासियों के प्रति, इन दोनों धुरियों के बीच में एक द्वंद्व था।
हम्म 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 ओके।
और उस पॉलिटिक्स में, उस राजनीति में जो हमारे संविधान में पांचवी और छठवीं अनुसूची के जो क्षेत्र हैं उनको एक मूर्त रूप मिला।
हम्म हम्म हम्म
और मेरी thesis और मेरा काम इन्हीं इलाकों के विमर्श के बारे में है कि कि जो आदिवासी trible कैटेगरी है इसकी एक conceptual journey late colonial period में क्या थी, उसका इंटेलेक्चुअल कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिटिक्स क्या था।
ओके। इधर आए। हम्म hmm हम्म हम्म हम्म
और आ, मैंने इसको आ, इसका शीर्षक सोचा है कि islands against civilization
oh oh great.
colon
Reading.
anthropology, nationalism and politics of schedule. तो ये मेरा काम है। और आ, मैंने
आपको लिटरेचर वहाँ कुछ मिला, आदिवासियों का लिटरेचर?
सर आ, इस पूरे दौर को उन्नीस सौ अठारह से पचास के बीच के दौर को मैं दो भागों में डिवाइड करता हूँ।
हम्म
उन्नीस सौ अठारह से पैंतीस तक, छत्तीस तक ये सारा विमर्श था, ये सिर्फ और सिर्फ अंग्रेज चला रहे थे।
हम्म ओके।
इसमें राष्ट्रवादियों की बहुत आ, मतलब नाम मात्र उनका भागीदारी थी।
हम्म
आ, लेकिन पैंतीस छत्तीस में कुछ कुछ ऐसे परिस्थितियां होती हैं जिसकी वजह से इन अनुसूचित क्षेत्रों का दायरा बहुत बढ़ जाता है।
ओके।
तो आ, आ, उसके बाद राष्ट्रवादियों को लगता है कि आ, इस तरह तो अंग्रेज़ बहुत बड़ा हिस्सा भारतीय उपमहाद्वीप का अलग कर देंगे, जो आ, रिफॉर्म का दायरा है उससे, तब आदिवासी जो समझ है या वॉइस है वो उभरती है।
हम्म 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 हम्म
और आ, सबसे ज़्यादा इसमें प्रखर जयपाल सिंह मुंडा साहब निकलते हैं।
हम्म कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में उनका भाषण है।
जी जी जी।
हाँ,
लेकिन मुंडा साहब के बारे में अधिकतर लोग सिर्फ और सिर्फ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स तक ही अपनी सीमित।
वो तो हॉकी के प्लेयर थे वो तो।
हाँ बिल्कुल, वो वो तो वो आ, सबको पता है कि इंडियन हॉकी टीम ने आठ स्वर्ण पदक जीते ओलंपिक्स में आज तक, पर पहला स्वर्ण पदक उनकी कैप्टेंसी में जीता गया था।
हाँ, आपने मुझे बताया था वो तो। हम्म पहला। हाँ,
तो एक आदिवासी जो कि खूंटी रांची के पास एक जगह है, वहाँ से आता है और एक अंग्रेज़ी पादरी
इधर आ जाइए।
उनके उनको पढ़ाता है और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी तक जाता है, वहाँ पे आई सी एस में प्रोबेशन पे भी जाते हैं और उसी दौरान अपनी जो उनकी हॉकी की पारंगतता थी उसमें उससे वो कैप्टन चुने जाते हैं।
हम्म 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 अभी फिल्म फिल्म भी आई थी, अक्षय कुमार खुद कर, कर रहा था।
वो तो सर वो बात की बात है, उनके ऊपर
अभी फिल्म आई थी ना, उसमें जयपाल सिंह मुंडा के बाद वो चलते ना।
जयपाल के वो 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 सैतालीस के आसपास का है।
ओके,
वो जो आजकल राष्ट्रवाद के ऊपर जो पूरा अक्षय कुमार जी तो उसमें उस रेस में बहुत आगे हैं, वो तो हर चीज़ में हाँ कूद जाते हैं।
रा हाँ, जबरदस्ती करते हैं। <laughs> हाँ, एकदम कूद जाते हैं।
तो अभी राम सेतु भी निकालने जा रहे हैं, तो
हाँ, हम लोग भी चलेंगे उसमें।
उसकी भी एक, एक पॉलिटिक्स है।
हाँ।
<laughs> पर हाँ, मैं आपके प्रश्न का सीधा जवाब ये कि पैंतीस छत्तीस तक आदिवासियों का कोई खास भागीदारी नहीं थी।
<laughs> हम्म
तो मैं इस अपने काम को करते हुए लगातार इस प्रश्न से जूझता रहा कि एक माइनॉरिटी डिस्कोर्स जिसमें एक खुद का एलीट रिप्रेजेंटेटिव नहीं जब होता है तो उस आ, उस उस कमी से उस माइनॉरिटी डिस्कोर्स का क्या हश्र होता है, और जब वो उभरता है तब उसमें किस तरह के बदलाव आते हैं।
हम्म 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 राइट।
तो ये जो चेंज ओवर है छत्तीस सैंतीस के बाद, जब jharkhand में स्पेशली छोटा नागपुर में एक trible एलीट हाँ एक एकजुट होता है, लामबंद होता है, यूनाइटेड फ्रंट बनाता है, कोएलिशन बनाता है और कहता है कि अब हमें आपस के जो हमारी हमारी अंदरूनी मतभेद हैं उन्हें छोड़ के हमें एक संगठनात्मक संगठ नए संगठनात्मक रूप में एकजुट होना है और तभी हम एक सौदा कर सकते हैं, एक नेगोशिएट कर सकते हैं।
हम्म मूवमेंट शुरू हुआ। हाँ। हम्म हम्म डिकूस डिकूस
<laughs> हाँ, डीकू भी एक फैक्टर है और आप तो bihhar से आते हैं, उस समय आदिवासियों के लिए डीकू बिहारी ही थे।
फैक्टर है। हाँ।
<laughs> तो अ, हाँ वो तो है सर।
<laughs> अभी बिहारी बैठे हुए हैं बहुत जगह।
वो एक एक आर्ग्यूमेंट ये भी रहा है ना कि छोटा नागपुर jharkhand को बिहारियों ने as a internal colony use किया है, क्योंकि रिसोर्सेज सब वहाँ पे थे और नॉर्थ bihhar की जितनी इकॉनमी थी वो अग्रेरियन बेस्ड।
हम्म हाँ तो वहीं थे। हम्म अभी किताब का टाइटल हम, हमने सुन लिया, कब आ रही किताब?
सर अगले साल किसी समय आने की।
Okay fine. Black swan से किताब आ रही है। हो सकता है कि मैं हेमंत सोरेन से मिलूंगा
जी
और उससे पहले अगर किताब मेरे हाथ आएगी तो मैं जाके दे दूंगा, ये बोलूंगा कि वहाँ trible स्टडी जो है ना एक डिपार्टमेंट खोला जाए और उसमें
वो है सर, रांची यूनिवर्सिटी में तो है, trible लैंग्वेजेस का है।
है का, लैंग्वेजेस का है ना, जो जो मैंने काम किया था काशी प्रसाद जायसवाल पे उन्नीस सौ तीस में, वो पटना सीनेट में काशी प्रसाद जायसवाल ये कह रहे थे कि उरांव लैंग्वेज होना चाहिए।
हम्म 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 जी जी
सी नाइनटीन थर्टीज वो उस समय कह रहे थे। तो मुझे लगता है कि खाली डिपार्टमेंट होने से बात नहीं बनेगी, सीरियस रिसर्च trible कल्चर पे होना चाहिए। मैं तो कई बार कह चुका हूँ, घर वापसी, जितने trible डिटीज हैं उस सबको हिंदुआइज कर दिया ना।
हम्म हम्म जी जी हम्म
तो मैं कह रहा हूँ सारे, देखिए सबके कुल देवता थे पहले, और सारे देवता थोड़ी ब्राह्मणों के देवता है,
जी हम्म हम्म
नहीं है ना। उसके भाई हड़प्पा सभ्यता में लोग दे, देवता रखते थे कि नहीं, कुल देवता।
हम्म हम्म
तो ट्राइबल्स को अब घर वापसी अपने देवताओं की करानी चाहिए।
हम्म हम्म
ठीक है रहा हूँ मैं, मेरा ज़्यादा स्टडी नहीं है, आ, आपका ज़्यादा स्टडी है और आप मेरे दोस्त भी हैं, छात्र भी हैं, तो अच्छा लगा मुझे आपसे बात करके।
मुझे भी अच्छा लगा।
हाँ, और ये कभी भी जानते हैं शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है तो उसका छात्र जो है, माँ पिता भी जो है ना, कई बार लगता है बेटा नौकरी करेगा तो कुछ पैसे लाएगा, घर बनाएगा। एक शिक्षक जो है ना, वो हर समय लगता है, जो सही शिक्षक है, वो मिश्रा वाला शिक्षक नहीं, वो सिंह वाला नहीं, एक ट्रू शिक्षक जो है ना, उसको हर समय लगता है मेरा छात्र बेहतर करे, सबसे बेहतर करे। अंगूठा काटने वाला शिक्षक की बात नहीं कर रहा मैं, अंगूठा जोड़ने वाले शिक्षक की बात कर रहा हूँ। शुक्रिया। Keep watching and sharing AmbedkarNama.